Welcome welcome, खुश आमदीद। Powerful tonic for students, specially students. ये साथ साथ मैं मशीन का रिव्यू भी दूंगी। ये मेरे पास portable blender है जो कि स्टूडेंट्स अपने साथ हर जगह रख सकते हैं, हॉस्टल में भी और घर में भी, या जिस जगह भी जाना चाहें। ये बिल्कुल ही ए, बिल्कुल सादा सा है और वेटलेस है, इसका ज़्यादा वेट भी नहीं है और ये बैग में आसानी से आ सकता है। ये इसका स्ट्रक्चर वगैरह मैं आपको दिखा रही हूँ। ये इसकी मशीन है, ये इसके ऊपर इस तरीके से एडजस्ट किया जाएगा। ये हमारी जो रेसिपी है ये उसके लिए कहीं भी इस्तेमाल हो सकता है, इसको आप कहीं भी ले जाकर इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये बहुत ही ले जाना आसान है, कोई भारी भरकम चीज़ नहीं है। जो रेसिपी है हमारी उसके लिए ये बहुत ही अच्छा है ताकि हम उसका परमानेंटली इस्तेमाल कर सकें और ताकत दे सकें ख़ुद को। ये जो आज की रेसिपी मैं आपको बनानी सिखाऊंगी ये उसके लिए बहुत ही मुनासिब है। ये देखिए, ये अंदर से भी, ये इसमें डेढ़ या दो इतने ग्लास दूध आ सकता है बआसानी। मिल्क शेक वगैरह के लिए भी ये बहुत ही अच्छा है, किसी भी किस्म का मिल्क शेक बनाना हो तो। आज की रेसिपी है हमारी गुले अनार। ये एक powerful tonic है जो कि स्टूडेंट्स के लिए है स्पेशली, जो उनको ताकत देगा, ख़ासतौर पर गर्ल्स को, बॉयज़ को। और इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं, जितने भी इनकी तारीफ़ की जाए या जितना भी बयान किया जाए वो कम है। ये इनका जो पाउडर है वो भी बाज़ औक़ात बना लिया जाता है। ये इनको अलहदा करके इसके जो छिलका है वो नहीं डालना। ये देखिए मैंने आपके सामने अलहदा किया है। ये इसके अंदर का जो है ये गुद्दा सा जो इस वक्त खुश्क हो चुका है, जिसको गुले अनार हम कह रहे हैं, यही यूज़ करना है। ये छः सात यूज़ करने हैं एट ए टाइम डेली। हम चाहें तो पहले इन्हें ग्राइंड भी करके इनका पाउडर सा बना सकते हैं, लेकिन अगर ना भी करना चाहें तो इस तरीके से भी डाल सकते हैं जैसे मैंने डाला है नीचे। ये छः सात फूल आपने ले लेने हैं। ये आपको कहीं से भी पंसारी की दुकान से मिल जाएगा गुले अनार बआसानी। इससे आप ये पीने से एक तो स्टूडेंट्स के चेहरे पे ग्लो आती है और दूसरे उसके अंदर एक एनर्जी सी फील उसे होती है जो कि उसके आगे काम करने के लिए उसको चाहिए होती है।
ये अब हम आपके सामने तैयार करेंगे। ये इसको अच्छे तरीके से मैंने इसको बंद किया है। इसमें एक गिलास दूध डालना है और छः सात फूल हैं, आप चाहें। और साथ ही इस दूध में चूँकि चीनी पहले ही से मिक्स थी, इसलिए मैंने और मिक्स नहीं की। इसमें आप चीनी मिक्स कर सकते हैं, मिश्री मिक्स कर सकते हैं, इसमें बादाम वगैरह भी मिक्स कर सकते हैं और इस तरीके से इसको और ज़्यादा ताकतवर बना सकते हैं। ये बच्चों के जिस्म और दिमाग को बहुत ही ताकत देने वाला टॉनिक है। अब मैं इसको ब्लेंड कर रही हूँ और ये ब्लेंड बहुत ज़्यादा देर नहीं करना पड़ता, सिर्फ थोड़ी देर के इसके अंदर अगर ये पाउडर की शेप में है तो वन चम्मच आपने डेली यूज़ करना है और ये एक मिनट लग गया लगेगा इसको सिर्फ बनने में। दूध इसके लिए आप पहले बॉईल कर लें और बाद में फिर ठंडा होने पे इसको ये यूज़ करना है, गरम गरम यूज़ नहीं करना। और ये सर्दियों के मौसम में भी स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि इसकी तासीर थोड़ी ठंडी होती है और ये जिस्म के अंदर से गर्मी को भी दूर करता है क्योंकि सर्दियों की वजह से हम लोग पानी कम पीते हैं, ये उस कमी को भी दूर करता है जो पानी की कमी होती है और हमारे जिस्म को और दिमाग दोनों चीज़ों को ताकत भी देता है और ठंडक भी। ये इस वक्त बिल्कुल तैयार हो चुका है। ये देखिए इसका कलर कितना खूबसूरत है, कितना नाइस है। अब हम इसको इधर से ओपन करेंगे और फिर ग्लास में डालेंगे तो आपको ये इसकी लुक बहुत अच्छी लगेगी। ये अब मैं इसको ग्लास में डाल रही हूँ। ये देखिए ये कितना खूबसूरत लग रहा है। ये बहुत ही ताकतवर है, बहुत ही ग़िज़ाइयत भरा है। ये अपने बच्चों को जो स्कूल जाते हों, कॉलेज जाते हों, यूनिवर्सिटी जाते हों, उन्हें ये ज़रूर दीजिए रोज़ाना एक गिलास। ये उनके लिए बहुत ही अच्छा है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है और ये रिव्यू पसंद आया है पोर्टेबल ब्लेंडर का, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट्स कीजिए।
सब्सक्राइब करो मिर्च मसाला चैनल को।
तब तक के लिए गुड बाय।